Hello students, welcome back to Aimers classes. I hope you all are good and fine. अगर किसी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जैसा कि आपको मालूम है कि मैं आपको REHBAR SERIES में BIOLOGY पढ़ा रहा हूँ और हम इसमें क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं दूसरा चैप्टर आपका बायो का, control and coordination. Control and coordination, जिसमें मैंने ऑलरेडी दो लेक्चर्स दिए हैं। पहले में हमने डिस्कस किया था what is control, what is coordination with examples and what is response and stimuli, their examples, यानी रेस्पॉन्स एंड स्टिमुलस के डिफरेंट एग्जाम्पल्स हमने डिस्कस किए थे और साथ साथ हमने पढ़ा था होम्योस्टैसिस और होम्योस्टैसिस में आता क्या है। सेकंड लेक्चर में हमने स्टार्ट किया था NERVOUS SYSTEM, जिस NERVOUS SYSTEM में हमने पढ़ा था पढ़े थे parts of NERVOUS SYSTEM and उसमें पढ़ा था हमने बहुत एक फ्लो चार्ट बनाया था और हमने इसमें नर्व को कंप्लीट किया था, जो नर्व नर्व्स होती है उनका स्ट्रक्चर कैसे होता है। फिर मैंने बताया था कि जो नर्व्स होता है इसमें स्ट्रक्चरल यूनिट कौन सा होता है, जो असल में इस, जिसका ये बना होता है वो होता है न्यूरॉन। ये फंक्शनल यूनिट भी होता है, ठीक है। आज हम इसी न्यूरॉन को अच्छे से पढ़ेंगे। असल में ये न्यूरॉन ही काम करती है, ये सेल है, ये बहुत मिलियंस ऑफ सेल्स होते हैं, ये इकट्ठे काम करते हैं, यही बनाते हैं नर्व और फिर हम क्या करते हैं, यही काम करता है और यही स्ट्रक्चरल यूनिट भी है और फंक्शनल यूनिट भी है NERVOUS SYSTEM का। आज हम इसी को डिस्कस करेंगे, ठीक है। What is neuron और नर्व सेल। देखिए इसको हम कहते हैं न्यूरॉन को, अगर कभी आपने सुना होगा नर्व सेल, इसको हम नर्व सेल भी कहते हैं न्यूरॉन को, ठीक है। यहाँ पर जो लिखा है ये structural unit and functional unit of NERVOUS SYSTEM। जो हमारा NERVOUS SYSTEM है उसमें जो स्ट्रक्चरल यूनिट है फंक्शनल यूनिट, मतलब क्या है, यानी अगर हम NERVOUS SYSTEM को खोलेंगे खोलेंगे छोटे छोटे टुकड़े करेंगे तो फाइनली जो बचेगा वो होगा न्यूरॉन, यानी ये स्ट्रक्चरल यूनिट भी है, बेसिक स्ट्रक्चर, यानी जो NERVOUS SYSTEM है हर कोई NERVOUS SYSTEM का पार्ट अल्टीमेटली इस न्यूरॉन का बना हुआ होगा, ठीक है। Functional unit means NERVOUS SYSTEM जो काम करता है, असल में NERVOUS SYSTEM में यही न्यूरॉन्स या नर्व सेल्स काम करते हैं, इसलिए हम कहते हैं ये NERVOUS SYSTEM में स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट्स हैं NERVOUS SYSTEM के। जैसे हमने पढ़ा था structural and functional unit of kidney या एक्सक्रीटरी सिस्टम, किसको हम कहते थे, नेफ्रॉन्स, जो मिलियंस ऑफ होते थे प्रेजेंट इन किडनी, वही असल में काम करते थे और फिर हम किडनी को कहते हैं। असल में फिल्ट्रेशन, एक्सक्रीशन, सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन ये कौन काम करते हैं, यही नेफ्रॉन्स। फिर हम ये किसको देते हैं क्रेडिट, किडनी को, क्योंकि किडनी में होते हैं यही मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन्स जो असल में काम करते हैं, ठीक है। इसी तरह NERVOUS SYSTEM भी बना होता है मिलियंस ऑफ सेल्स, जिनको हम कहते हैं नर्व सेल्स या न्यूरॉन्स, असल में यही काम करते हैं। फिर हम कहते हैं NERVOUS SYSTEM क्या काम करता है। असल में जो NERVOUS SYSTEM में बेसिक सेल होती है जिसका ये बना हुआ होता है उसको हम कहते हैं नर्व सेल या न्यूरॉन, यही काम करता है, ठीक है। अब हम इसी न्यूरॉन को अच्छे से पढ़ेंगे।
ये क्या होता है, मैं इसका स्ट्रक्चर यहाँ पर बनाता हूँ, ठीक है। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है as far as your board is concerned, ठीक है। ये उसके लिए एक इम्पोर्टेंट है, ठीक है, ये आपने याद रखना है। मैं जो स्ट्रक्चर बनाता हूँ इसको आप अच्छे से कर लेना। ये गलत बन गई यहाँ पर डायग्राम, सॉरी। मैं एक ही को अब यहाँ पर रिप्रेजेंट करता हूँ। देखिए क्या होता है, इस तरह होते हैं ये स्ट्रक्चर्स, आप मान लो इसी तरह, ठीक है। मैं ये डायग्राम पहले बनाता हूँ। डायग्राम अच्छे से बनाना, असल में डायग्राम को ही बोर्ड में ज़्यादा मार्क्स मिलते हैं। फिर यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर इसके ब्रांचेस, बहुत सारे ब्रांचेस निकलते हैं। अब मैं दो तीन रिप्रेजेंट करता हूँ यहाँ पर, ठीक है। ये होता है स्ट्रक्चर, ठीक है। मैं क्या काम करता हूँ, मैं यहाँ पर सेल बॉडी को नए से बनाता हूँ यहाँ पर, क्योंकि ये छोटा बन गया, ठीक है। अब ये आप समझ लेना, ये इस तरह होते हैं। अब मैं रफली डायग्राम बनाता हूँ, आपके एनसीईआरटी पर अच्छा दिया गया होगा, अच्छी डायग्राम, ठीक है। मेरे कहने का मतलब क्या है वो आपने समझना है, ठीक है। ये होता है नेफ्रॉन, क्या होता है, नेफ्रॉन। अब हम इसकी लेबलिंग करेंगे, किस पार्ट को क्या कहते हैं। देखिए पहले जो होता है ये सेल है, ये एक सेल है, याद रखना। हमारी बॉडी में एक होता है लार्जेस्ट सेल, एक होती है लॉन्गेस्ट सेल। लॉन्गेस्ट सेल मतलब जिसका साइज बड़ा होता है, size in the terms of length, यानी जिस सेल की लेंथ सबसे बड़ी है उसको हम कहते हैं लॉन्गेस्ट सेल। हमारी बॉडी में लॉन्गेस्ट सेल कौन है, न्यूरॉन या नर्व सेल। इसकी लेंथ कितनी है, अप्रॉक्सीमेटली वन मीटर, ये एक मीटर तक होती है ये सेल, ठीक है। मैंने अभी जो बनाया आप इसी को देख लेना, इसलिए ये हमारी बॉडी की क्या हुई, लॉन्गेस्ट सेल। देखिए इसमें क्या होता है, ये जो होता है, जो मैं रेड से रिप्रेजेंट करता हूँ, ये फ्लूइड लाइक, इसको हम क्या कहेंगे? सेल के अंदर जो फ्लूइड लाइक स्ट्रक्चर होता है उसको हम क्या कहते हैं? साइटोप्लाज्म। ठीक है, ये यहाँ तक होगा साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म। ठीक है, ये क्या है? साइटोप्लाज्म। क्या है? साइटोप्लाज्म, याद रखना। और इसमें होता है एक लार्ज न्यूक्लियस। क्या होता है? एक न्यूक्लियस। ठीक है, याद रखना, एक न्यूक्लियस होता है। और ये जो यहाँ पर होते हैं ये स्ट्रक्चर्स, ये स्ट्रक्चर्स, ये जो मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, अब मैं इसको इरेज करता हूँ। इन स्ट्रक्चर्स को हम क्या कहते हैं? ये जो ब्रांचेस होते हैं इनको हम कहते हैं डेंड्राइट्स। क्या कहते हैं? डेंड्राइट्स। ठीक है, ये आपने याद रखना है, डेंड्राइट्स। और इसमें इस तरह के ग्रेन्यूल्स होते हैं, ग्रेन्यूल लाइक स्ट्रक्चर्स, चाहे डेंड्राइट हो चाहे ये हो सेल बॉडी हो, मैं अभी बताता हूँ। यहाँ पर नहीं होंगे ये, इनको हम कहते हैं इन स्ट्रक्चर्स को निसल्स ग्रेन्यूल्स। क्या कहते हैं? निसल्स ग्रेन्यूल्स। आप रिप्रेजेंट करो फिर मैं बताता हूँ क्या होता है निसल्स ग्रेन्यूल्स। और जो ये लॉन्ग होता है, ये पार्ट, जो ये लॉन्ग पार्ट होता है, ये इसको हम कहते हैं एक्सॉन। क्या कहते हैं? एक्सॉन। इसका, इसकी लेंथ होती है अप्रॉक्सीमेटली वन मीटर। हम जो कहते हैं ना न्यूरॉन की लेंथ अप्रॉक्सीमेटली होती है वन मीटर, वो होती है because of this axon. Axon is usually one metre. हम इसका और इसका काउंट नहीं करते हैं लगभग। जो लॉन्गेस्ट पार्ट होता है न्यूरॉन का वो होता है axon, up to one metre, up to one metre. और लास्ट में जो ये ब्रांचेस निकलते हैं, फिर इस एक्सॉन के ब्रांचेस होते हैं और जो ये स्फेरिकल स्ट्रक्चर्स बनते हैं लास्ट में, जो मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, ये इनको हम कहते हैं टर्मिनल बटन्स या साइनेप्टिक नॉब्स। क्या कहते हैं हम इनको? साइनेप्टिक नॉब्स, साइनेप्टिक नॉब्स या कहते हैं हम इनको टर्मिनल बटन्स, टर्मिनल बटन्स, इनको हम कहते हैं टर्मिनल बटन्स या साइनेप्टिक नॉब्स। फिर मैं बताता हूँ किसका क्या फंक्शन होता है। और यहाँ पर होती है कुछ सेल्स इस तरह, याद रखना आप, मैं इस तरह बनाता हूँ अब इससे, इस तरह होते हैं ये cells throughout the length of axon, यानी एक्सॉन पर होते हैं कुछ, ये आपको समझ आया होगा, इसको हम कहते हैं एक्सॉन। लेकिन एक्सॉन के सरफेस पे होते हैं इस तरह सेल्स, उन सेल्स को हम क्या कहते हैं? उनका भी कुछ न्यूक्लियस हो, होता होगा क्योंकि वो भी सेल्स है, ठीक है। इस तरह इन सेल्स को हम क्या कहते हैं? इन सेल्स को हम कहते हैं श्वान सेल्स। क्या कहते हैं? Schwann cells, S C H W A N N, Schwann cells, ठीक है। अगर आप देखेंगे श्वान सेल्स जो होती है इनके ऊपर जो एक कवरिंग होती है, इन श्वान सेल्स के ऊपर एक कवरिंग होती है, उनको उसको हम कहते हैं माइलिन। माइलिन एक फैटी टिश्यू की कवरिंग होती है जो इन श्वान सेल्स को कवर करती है, उसको हम कहते हैं माइलिन शीथ। क्या कहते हैं? माइलिन शीथ। आप याद रखना, उसको हम क्या कहते हैं? Myelin sheath. और अगर आप देखेंगे ये सेल्स जो होते हैं श्वान सेल्स, ये दो श्वान सेल्स के दरमियान जो गैप होती है, ये गैप, ठीक है, इसको हम कहते हैं नोड ऑफ रणवीर। इसको हम क्यों कहते हैं नोड? देखिए आपने नोड एंड इंटरनोड पढ़ा होगा बॉटनी में भी, ठीक है, यानी सुना होगा। यानी अगर आप ट्री में देखोगे, ट्री में जहां पर दो नोड्स होते हैं उनके दरमियान जो स्पेस होती है उसको हम कहते हैं इंटरनोड, ठीक है, इसलिए इसको हम कहते हैं नोड, ठीक है, नोड ऑफ रणवीर। ये कितने होते हैं? जितने श्वान सेल्स होंगे उनके दरमियान जो गैप होगी उनको हम कहेंगे nodes of Ranvier, nodes of Ranvier, ठीक है, दो श्वान सेल्स के दरमियान। नोड्स ऑफ रणवीर पर क्या होता है? जो एक्सॉन होता है वो होता है एक्सपोज्ड। इसका क्या मतलब है? एक्सपोज्ड का मतलब यानी इस जगह पर नो माइलिन शीथ, यानी जो ये नोड्स ऑफ रणवीर होते हैं इन जगह पर क्या माइलिन शीथ नहीं होता है, नो माइलिन शीथ, ठीक है, इन जगह पर माइलिन शीथ नहीं होता है। इन जगह पर क्या होता है? जो एक्सॉन होता है, एक्सॉन की जो मेम्ब्रेन होती है, मैं यहाँ पर बनाता हूँ अच्छे से इस स्ट्रक्चर को, आप ध्यान रख लेना, मैं एक्सॉन को ही बनाता हूँ, ठीक है। ये मान लो यहाँ से इस तरह निकला, ये एक्सॉन है, ठीक है, एक्सॉन के अंदर क्या है? साइटोप्लाज्म है ना, साइटोप्लाज्म, लेकिन इसको हम अलग नाम देते हैं इस साइटोप्लाज्म ऑफ एक्सॉन के, जिसको हम कहते हैं एक्सोप्लाज्म। क्या कहते हैं? एक्सोप्लाज्म। और जो कवरिंग ऑफ एक्सॉन होती है, ये कवरिंग ऑफ एक्सॉन, इसका नाम है एक्सोलेमा। एक्सोलेमा क्या कहते हैं हम इस कवरिंग को? एक्सोलेमा, एक्सोलेमा, ठीक है। Axolemma is the covering of the axon and इसके अंदर जो साइटोप्लाज्म है उसका स्पेशल नाम है एक्सोप्लाज्म। एक्सोप्लाज्म याद रखना, एक्सोप्लाज्म और एक्सोलेमा, ठीक है, ये आपने याद रखना है, ठीक है।
अब आपने क्या याद और रखना है, इस पर क्या होते हैं जो मैंने अभी बनाए इस तरह सेल्स, उनको हम क्या कहते हैं, जो एक्सोलेमा पर सेल्स होते हैं उन सेल्स को हम क्या कहते हैं, श्वान सेल्स। मैं यहाँ पर लिखता हूँ इसको, इसको हम कहेंगे श्वान सेल, श्वान सेल्स, इनको हम कहेंगे श्वान सेल्स। ये तो सेल्स है, इनके भी होंगे खुद के न्यूक्लियस। क्या होंगे, खुद के न्यूक्लियस, ठीक है, श्वान सेल्स। अगर आप देखेंगे इन श्वान सेल्स के ऊपर एक कवरिंग होती है, मैं यहाँ पर बनाता हूँ इस तरह येलो से, इनके ऊपर ये कवरिंग होती है जो मैं येलो से दिखा रहा हूँ। इस कवरिंग को हम क्या कहते हैं, माइलिन शीथ। क्या कहते हैं, माइलिन शीथ। इसको हम कहते हैं, इस कवरिंग को जो श्वान सेल्स के ऊपर होती है इसको हम कहते हैं माइलिन शीथ। मैं फिर बताऊंगा श्वान सेल्स का क्या काम है, इस माइलिन शीथ का क्या काम है, ये आपने याद रखना है अभी के लिए, ठीक है। अगर आप देखेंगे, अगर मैं दो यहाँ पर बनाऊंगा, ये मान लो एक श्वान सेल है और दूसरी श्वान सेल है, इनके दरमियान जो ये गैप है, ये गैप, इसको हम कहते हैं node of Ranvier, node of Ranvier, इसको हम कहते हैं नोड ऑफ रणवीर। यहाँ पर भी है नोड ऑफ रणवीर, यहाँ पर भी है नोड ऑफ रणवीर। जितने श्वान सेल्स होंगे उनके दरमियान जो गैप होगी इसको हम कहते हैं नोड ऑफ रणवीर। क्या कहते हैं, नोड ऑफ रणवीर, ठीक है। और नोड ऑफ रणवीर पर क्या होता है, नो माइलिन शीथ, यानी नोड ऑफ रणवीर पर माइलिन शीथ नहीं होता है। वेरी इंपॉर्टेंट, जो नोड ऑफ रणवीर है वहाँ पर माइलिन शीथ नहीं होता है। क्या नहीं होता है, no myelin sheath, no myelin sheath. What is node of Ranvier? Node of Ranvier is the node or the gap between the two adjacent Schwann cells, जहां पर माइलिन शीथ नहीं होता है। जब यहां पर माइलिन शीथ नहीं होगा तो यहां पर क्या होगा, यहां पर क्या होगा, यहां पर एक्सोलेमा डायरेक्ट होगा, एक्सोलेमा डायरेक्ट होगा, ठीक है, यहाँ पर एक्सोलेमा होगा। इन जगहों पर सीधे एक्सॉन की जो ये मेम्ब्रेन है एक्सोलेमा वो दिखाई देती है, ठीक है। यहाँ पर माइलिन शीथ नहीं होता है इन नोड्स ऑफ रणवीर के। अगर आप देखेंगे यहाँ पर जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया, अगर आप देखेंगे ये सेल बॉडी है इधर, ठीक है, ये सेल बॉडी है इधर, जहाँ पर ये नैरो पार्ट बनता है, देखिए इधर देखिए, जहाँ से सेल बॉडी से, देखिए मैं आपको बताता हूँ, जहाँ ये ऊपर की पार्ट से जहाँ से एक्सॉन स्टार्ट होता है वहाँ पर ये नैरो पार्ट होता है, ठीक है। जहाँ ये नैरोइंग स्टार्ट होती है यानी जहाँ से एक्सॉन स्टार्ट होता है उसको हम कहते हैं उस पार्ट को एक्सॉन हिलॉक, एक्सॉन हिलॉक। क्या, axon hillock. What is axon hillock? Axon hillock वो पोर्शन है जहां से एक्सॉन स्टार्ट होता है, ये नैरो पार्ट होता है जहां से एक्सॉन स्टार्ट होता है, उसको हम कहते हैं एक्सॉन हिलॉक, एक्सॉन हिलॉक, ठीक है। I hope आपको इतना समझ आया होगा। अगर कभी आपको पूछा गया कि जो मैं अभी बनाता हूं यहाँ पर एक रफली डायग्राम, ये मान लो ये है कौन, ये है डेंड्राइट्स, ये है डेंड्राइट्स, ये क्या है? एक्सॉन, और ये है आगे वो साइनेप्टिक नॉब्स, ठीक है। आप रफली मान लो कि मैंने क्या कहा, यहाँ पर क्या है? साइटोप्लाज्म, यहाँ पर भी क्या है? साइटोप्लाज्म, लेकिन इस साइटोप्लाज्म को अलग नाम है जो एक्सॉन में प्रेजेंट होगा, इसको हम कहते हैं एक्सोप्लाज्म। क्या कहते हैं? ये एक्सॉन में प्रेजेंट है साइटोप्लाज्म, इसलिए इसको हम कहते हैं एक्सोप्लाज्म, ठीक है। अगर हम देखेंगे जो यहाँ पर ये मेम्ब्रेन होती है, आप इतना याद रख लो, जो ऊपर का पार्ट होता है ना, ऊपर का पार्ट जिसमें क्या क्या आते हैं, एक तो ये डेंड्राइट्स, ठीक है, एक ये, इसको हम क्या कहते हैं? डेंड्राइट्स, और इस स्फेरिकल पार्ट को हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं सेल बॉडी, सेल बॉडी या सोमा, सेल बॉडी या सोमा। देखिए ऊपर का जो पार्ट है, ये जो ब्रांचेस होते हैं, ये किसके ब्रांचेस होते हैं? सेल बॉडी या सोमा के, ठीक है, ये आपने याद रखना है। मैं इधर अच्छी वाली डायग्राम अब बनाता हूँ, देखिए फिर भी उतनी अच्छी नहीं बनेगी क्योंकि I am not interested in making the diagrams, ना मेरे को ये आर्ट है बनाने का ये डायग्राम्स, ठीक है, फिर भी मैं बना दे लेता हूँ। ये है एक्सॉन और यहाँ पर एंड पर निकलते हैं ब्रांचेस इसके, फिर क्या होता है वहाँ पर बनते हैं फिर टर्मिनल नॉब्स या टर्मिनल नॉब्स, टर्मिनल बटन्स या साइनेप्टिक नॉब्स, ठीक है। फिर मैं अलग अलग फंक्शन भी बताऊंगा। इनको हम क्या कहते हैं ब्रांचेस को? डेंड्राइट्स। अगर कभी आपको पूछा गया ये डेंड्राइट्स होते हैं, ये क्या होते हैं, देखिए ये जो पार्ट है ना, जो मैं पोर्शन हाईलाइट करने जा रहा हूँ, ये पोर्शन, ये सेंट्रल पोर्शन है, इसको हम कहते हैं मेन बॉडी, इसको हम कहते हैं सेल बॉडी या हम इसको हम कहते हैं सोमा, सॉरी सेल बॉडी या सोमा। इसी सेल बॉडी में क्या होता है? न्यूक्लियस, किसका? न्यूरॉन का न्यूक्लियस। इसी में क्या होते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, इसमें माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं और कुछ ऑर्गेनेलीज होते हैं जो सेल में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और जो इसका ये होता है इसको हम क्या कहते हैं? साइटोप्लाज्म, ठीक है। और इसमें स्पेशल स्ट्रक्चर्स होते हैं जो मैं रेड से बनाऊंगा, उनको हम क्या कहते हैं? निसिल्स ग्रेन्यूल्स, निसिल्स ग्रेन्यूल्स। ये कहाँ और प्रेजेंट होंगे? अगर यहाँ पर साइटोप्लाज्म प्रेजेंट है तो यहाँ पर भी साइटोप्लाज्म प्रेजेंट होगा। इन डेंड्राइट्स में भी क्या होगा प्रेजेंट? साइटोप्लाज्म, ठीक है। इन डेंड्राइट्स में भी क्या होगा प्रेजेंट? साइटोप्लाज्म। अगर आप देखेंगे ये डेंड्राइट्स है क्या, डेंड्राइट्स बेसिकली ये सेल बॉडी के एक्सटेंशंस है। जो सेल बॉडी की प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो एक्सटेंशन हो गई है। आप मान लो ये एक इस तरह की सेल थी, ये एक इस तरह की सेल थी, बीच में था साइटोप्लाज्म, इर्द गिर्द क्या थी? Plasma membrane. अब इसने क्या की एक्सटेंशन इसके निकल गए। किस तरह देखिए, ये मान लो ये एक सेल थी, फिर इसके एक्सटेंशन निकल गए, यानी ये एक्सटेंड हो गई कौन, इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक्सटेंड इस तरह हो गया और उसने डिफरेंट ब्रांचेस बनाए, ठीक है, इस तरह मान लो, ठीक है। अगर आपको कहेगा कोई डेंड्राइट की जो कवरिंग होती है, डेंड्राइट की जो ये कवरिंग होती है, ये किसकी बनी होती है, ये भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बनी होती है। क्यों? क्योंकि जो सेल बॉडी होती है, मेन सेल बॉडी बीच में होती है, ये उसी के एक्सटेंशंस होते हैं, उसी के सेल मेम्ब्रेन एक्सटेंड करती है और ये ब्रांचेस बनाती है। तो इसमें क्या होगा, एक तो इसमें साइटोप्लाज्म भी ऑब्वियसली होगा, ठीक है, दूसरा इसकी मेम्ब्रेन में क्या होगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, क्योंकि ये सेल बॉडी के ही एक्सटेंशंस है, ठीक है। ये एक्सटेंशंस क्यों बनाती है ये न्यूरॉन, इसका पीछे भी लॉजिक है जो मैं अभी बताता हूँ। अभी आप स्ट्रक्चर को समझ लीजिए। अगर इसमें निस्लस ग्रैन्यूल्स है तो ये डेंड्राइट्स में भी प्रेजेंट होगी। बहुत बार एग्जाम्स में क्वेश्चन आया था, अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की बात करेंगे, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी आया है ये क्वेश्चन, जो निसल्स ग्रेन्यूल्स होते हैं इनकी फंक्शन क्या है, ये क्या होते हैं, मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए याद रखिए ये कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं जो प्रेजेंट होते हैं किस में, सेल बॉडी और डेंड्राइट्स में। अगर कभी पूछा गया ये जो साइटोप्लाज्म होता है किसका, एक्सॉन का, उसको हम अलग नाम देते हैं एक्सोप्लाज्म, उसको हम अलग नाम देते हैं एक्सोप्लाज्म। इसमें क्या क्या होता है, इसमें सेल ऑर्गेनेलीज नहीं होते हैं, इसमें निसल्स ग्रेन्यूल्स एब्सेंट होते हैं। बहुत बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन आया है कि क्या एक्सॉन में प्रेजेंट होता है निसल्स ग्रेन्यूल्स, नहीं, सेल बॉडी और डेंड्राइट्स में प्रेजेंट होते हैं निसल्स ग्रेन्यूल्स, एक्सॉन में प्रेजेंट या एक्सोप्लाज्म में प्रेजेंट नहीं होते हैं निसल्स ग्रेन्यूल्स, ठीक है, ये आपने याद रखना है। ये जो होता है ये वाला पार्ट जो मैं रेड से बनाने जा रहा हूँ, इसको हम कहते हैं सेल बॉडी, ठीक है, इसकी कवरिंग प्लाज्मा मेम्ब्रेन, बीच में साइटोप्लाज्म, फिर इसी सेल बॉडी की एक्सटेंशंस निकलती है, इसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक्सटेंड होती है इन डिफरेंट डायरेक्शंस और डिफरेंट ब्रांचेस बनाती है, उनको हम कहते हैं डेंड्राइट्स। उन डेंड्राइट्स में भी क्या होता है, साइटोप्लाज्म, उनमें भी होते हैं ये निसल्स ग्रेन्यूल्स, ठीक है। अगर हम देखेंगे जो लॉन्ग एक्सटेंशन होती है किसकी, सेल बॉडी की, उसको हम कहते हैं एक्सॉन, ठीक है। उसका जो भी मेम्ब्रेन होता है उसको भी हम कहते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है, लेकिन उसका स्पेशल नाम है एक्सोलिमा। क्या है उसका नाम, एक्सोलिमा, क्योंकि वो एक्सॉन की प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। और जो साइटोप्लाज्म है एक्सॉन में प्रेजेंट, उसका स्पेशल नाम है एक्सोप्लाज्म। एक्सोप्लाज्म की क्या खासियत है, As compare to the cytoplasm of the cell body they lack Nissl's granules, इसमें निस्लस ग्रैन्यूल्स नहीं होते हैं। और भी बहुत सारे डिफरेंसेस है, लाइक जो ये साइटोप्लाज्म होता है ऑफ द सेल बॉडी, उसमें क्या होते हैं, उसमें सेल ऑर्गेनलीज होते हैं। सेल ऑर्गेनलीज कौन से cell organelles, like mitochondria, like ribosomes, ठीक है, बहुत सारे सेल ऑर्गेनलीज इसमें प्रेजेंट होते हैं। I hope आपको यहाँ तक समझ आया होगा। अब जो लास्ट में बचते हैं इनको हम क्या कहते हैं, साइनेप्टिक नॉब्स, साइनेप्टिक नॉब्स, ठीक है, इनको हम कहते हैं साइनेप्टिक नॉब्स, और या कहते हैं हम इनको टर्मिनल बटन्स, टर्मिनल बटन्स, ठीक है। अगर कभी पूछा गया आपको ये जो होते हैं ये टर्मिनल बटन्स या साइनेप्टिक नॉब्स, ये किसके ब्रांचेस निकलते हैं, एक्सॉन के। एक्सॉन के लास्ट में निकलते हैं ब्रांचेस इसके, और वो फिर फाइनली बनाते हैं एक button like structures at their ends, जिनको हम कहते हैं साइनेप्टिक नॉब्स या टर्मिनल बटन्स। इनका क्या काम है, इनमें क्या होता है, वो हम फिर देखेंगे जब हम फंक्शंस ऑफ न्यूरॉन देखेंगे। अभी के लिए इतना याद रखिए, और भी कुछ बातें मैं बताऊंगा आपसे। ये श्वान सेल्स क्या काम करती है, कहाँ होती है, ये माइलिन शीथ कहाँ से आता है, ये हम अभी देखेंगे, ठीक है। आप देखिए ये डेंड्राइट्स की फॉर्मेशन क्यों ज़रूरी है, यानी ये डेंड्राइट्स की फॉर्मेशन क्यों ज़रूरी है, ये डेंड्राइट्स क्यों बनाई है इस सेल बॉडी ने। देखिए अगर ये सिंपली इस तरह सेल बॉडी बनाती है और एक यहाँ से एक्सॉन निकलता, ठीक है, इसको क्या ज़रूरत पड़ी ये एक्सटेंशंस बनाने के लिए, यानी ये डेंड्राइट्स बनाने के लिए। देखिए क्या होता है असल में। असल में मैं आपको बताता हूँ, ये जो ये एक्सटेंशंस बनाती है ये किस लिए बनाती है ये एक्सटेंशंस, ये रहे एक्सटेंशन, ठीक है, आप अच्छे से डायग्राम बनाना इसकी, ठीक है। ये एक्सटेंशंस बनाने का फ़ायदा क्या है, इसके पीछे लॉजिक है, क्योंकि देखिए एक ही न्यूरॉन मत है हमारी बॉडी में। हमारी बॉडी में अगर मैं मान लो ये एक न्यूरॉन है, इसके एंड होते ही दूसरा न्यूरॉन स्टार्ट होता है, फिर तीसरा न्यूरॉन स्टार्ट होता है, ये चेन चलती रहती है। देखिए मान लो आप क्या होता है, इनके होते हैं ये डेंड्राइट्स। मैं आप सिंपली बताता हूँ इस सिंपल डायग्राम में ये डेंड्राइट्स काम क्या करती है, ठीक है। देखिए क्या होता है, मान लो ये जो न्यूरॉन है इसको कोई स्टिमुलस मिल गया, क्या मिल गया, स्टिमुलस, ठीक है। ये स्टिमुलस इसको मिल गया, इसके अंदर क्या चेंजेस आएंगी वो हम फंक्शन में देखेंगे। मान लो इसको स्टिमुलस मिल गई, ठीक है, वो स्टिमुलस ये किस तरह पकड़ेगा, इन्हीं डेंड्राइट्स की मदद से। देखिए ये डेंड्राइट्स इंक्रीज करते हैं surface area. What are their functions, they increase the surface area for receiving, for receiving stimulus या इंफॉर्मेशन।
देखिए ये क्या करता है, अगर इस तरह सिंपल होता सेल बॉडी तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर आता ये स्टूमलस, यहाँ से स्टूमलस, यहाँ से स्टूमलस इसको इनिशिएट करता है या यहाँ से इंफॉर्मेशन आती है सेल बॉडी में। लेकिन अब क्या हुआ है, अब इसने एक्सटेंशंस बनाई है। आप मान लो इस तरह एक्सटेंशंस बनाई है, आप अगर देखेंगे इसने इस तरह एक्सटेंशन बनाई है तो उससे क्या हुआ, सरफेस एरिया इंक्रीज हो गया, यानी स्टिमुलस यहाँ पर इंफॉर्मेशन दे सकता है, यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर भी, यानी इसके मेन सरफेस पर भी और इन डेंड्राइट्स के सरफेस पर भी इंफॉर्मेशन ये रिसीव कर सकता है, इधर इधर मेन बॉडी पर भी, इन डेंड्राइट्स के सर मतलब सरफेस पर भी ये इंफॉर्मेशन गैदर कर सकता है। यानी to increase the surface area for receiving the information cell body ये एक्सटेंशंस बनाती है जिनको हम कहते हैं डेंड्राइट्स। अगर कभी कोई पूछेगा कि डेंड्राइट्स का क्या काम है, डेंड्राइट्स क्यों बनाती है ये न्यू, न्यूरॉन, क्योंकि ताकि इसका सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाए, क्योंकि इसको बहुत सारे न्यूरॉन से इंफॉर्मेशन पकड़नी होती है, उसको पकड़ने के लिए इसका सरफेस एरिया ज़्यादा होना चाहिए। अगर ये सिंपल स्फीयर शेप्ड या सर्कल शेप्ड होता तो उससे सरफेस एरिया कम होता, इसलिए ये एक्सटेंशंस बनाती है, इन डेंड्राइट्स को बनाती है ताकि सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाए और ज़्यादा एरिया मिले फॉर रिसीविंग द स्टिमुलस और for receiving the information. That is why cell body form these dendrites. I hope आपको इस सवाल का जवाब तो क्लियर हो गया होगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स के दरमियान ये भी कंफ्यूजन है, अगर मैं यहाँ पर बड़ा सा बनाता हूँ सेल बॉडी, बड़ी सेल बॉडी, ठीक है, देखिए इसके क्या है डेंड्राइट्स, ये मान लो डेंड्राइट्स, मैं दो ही बनाता हूँ। आपने पढ़ा होगा या मैंने अभी आपको पढ़ाया, क्या पढ़ाया, ये करते हैं इंक्रीज सरफेस एरिया, इन पर इंफॉर्मेशन ये गैदर करते हैं, ये फ्रॉम द एनवायरनमेंट या फ्रॉम द एडजेसेंट न्यूरॉन ये इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं, ये इनकी सरफेस एरिया इंक्रीज करते हैं। लेकिन ये बात भी याद रखना, जो इसकी मेन बॉडी बीच बीच में बचती है ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इस पर भी ये गैदर इंफॉर्मेशन करती है, ठीक है। बेसिकली होता क्या है, ये अगर इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, इस सेल बॉडी का प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, इसी प्लाज्मा मेम्ब्रेन की एक्सटेंशन हुई है, ठीक है, यही फैल गई है, यानी इसी ने स्ट्रेच किया है और ये एक्सटेंशन बनाई है। अगर ये यहाँ पर इन जगहों पर इंफॉर्मेशन गैदर करेगी ये डेंड्राइट, तो मेन सेल बॉडी की मेम्ब्रेन भी गैदर करेगी इंफॉर्मेशन, ठीक है, ये आपने याद रखना है। सिर्फ डेंड्राइट्स इंफॉर्मेशन गैदर नहीं करते हैं, बल्कि जो remaining parts of the plasma membrane of the cell body, वो भी वहाँ पर भी इंफॉर्मेशन ये कलेक्ट कर लेता है वहाँ से भी, ये बात आपने याद रखना है, ठीक है।
पढ़ा हमने डेंड्राइट्स, ठीक है। अब आपके जहन में सवाल बहुत सारे उठे होंगे। पहला, पहली, पहला सवाल क्या होगा, निस्लस ग्रैनुल्स का काम क्या है, ये हम कल के लेक्चर में देखेंगे। निस्लस ग्रैनुल्स का काम क्या है, ठीक है। ये जो एक्सॉन है इसके लॉन्ग होने के पीछे का क्या कारण है, या इसके पीछे का रीज़न क्या है, या जो टर्मिनल बटन्स है इनमें क्या होता है, ये क्यों बनाती है फाइनली टर्मिनल बटन्स, इनका क्या काम है, जो श्वान सेल्स है इनका क्या काम है। अभी के लिए आप याद रखो जो न्यूरॉन्स होते हैं, न्यूरॉन्स के और दो टाइप्स है। क्या है, अगर आप देखेंगे मैंने पिछले टाइप में आपको बताए थे नर्व्स के टाइप्स, ठीक है। अगर आप देखेंगे न्यूरॉन्स के टाइप्स है दो टाइप्स, ठीक है। एक तो होते हैं sensory neurons. What do you mean by sensory neurons? Sensory neurons मतलब वो न्यूरॉन्स जो ट्रांसमिट करते हैं इंफॉर्मेशन को from the peripheral body parts या from the receptor to the central nervous system, ठीक है। ये वो न्यूरॉन्स होते हैं जो इंफॉर्मेशन को कैरी करते हैं फ्रॉम the sense organs या from the peripheral tissues to the central nervous system. जैसे हमने पढ़े थे सेंसरी नर्व्स, उन सेंसरी नर्व्स में कौन से न्यूरॉन्स होते हैं? सेंसरी न्यूरॉन्स, ठीक है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। इसी तरह क्या होंगे दूसरे, motor neurons. What do you meter mean by motor neurons? वो न्यूरॉन्स जो इंफॉर्मेशन को ले जाएंगे from central nervous system to the peripheral tissues, to the peripheral tissues. ये न्यूरॉन्स किस नर्व में प्रेजेंट होंगे? मोटर नर्व में, ठीक है। Motor neurons are present in motor nerves, sensory neurons are present in sensory nerves, ठीक है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। और हमने पढ़े थे मिक्सड नर्व्स, उसमें होते हैं मिक्सड न्यूरॉन्स जो क्या काम करते हैं, जो कभी सेंसरी मतलब फंक्शन दिखाते हैं, कभी मोटर फंक्शन दिखाते हैं। आपको मेनली ये दो अभी याद रखने हैं। और भी दो फंक्शंस हैं न्यूरॉन्स के, न्यूरॉन्स के और भी दो फंक्शंस है। अगर आप देखेंगे न्यूरॉन्स के और दो फंक्शंस है, एक तो है myelinated neurons, myelinated neurons, spelling correction कर लेना, ठीक है, और non myelinated, non myelinated neurons, ठीक है, myelinated neurons and non myelinated neurons. What are myelinated neurons? Myelinated neurons वो न्यूरॉन्स होते हैं जिनमें माइलिन प्रेजेंट होता है। जो मैंने वहां पर माइलिन बताया था ना, जो किसके ऊपर कवरिंग होती थी, श्वान सेल्स के, यहाँ पर माइलिन प्रेजेंट होता है। तो क्या और क्या प्रेजेंट होगा? श्वान सेल्स, श्वान सेल्स भी प्रेजेंट होंगे। यानी श्वान सेल्स कौन से सेल्स होते हैं? ये सेल्स होते हैं ऑन the axolemma. Axolemma पर जो सेल्स होते हैं उनको हम कहते हैं श्वान सेल्स, ठीक है। श्वान सेल्स के ऊपर जो कोटिंग होती है फैटी टिश्यू की, जिसको हम कहते हैं माइलिन। जिस, जिन न्यूरॉन्स में माइलिन प्रेजेंट होगा, श्वान सेल्स प्रेजेंट होंगे, उनको हम कहते हैं माइलिनेटेड न्यूरॉन्स। जो मैंने पीछे स्ट्रक्चर बनाया, मैंने किसका बनाया? माइलिनेटेड न्यूरॉन का। और जो नॉन माइलिनेटेड न्यूरॉन होता है, इसमें क्या होता है? इसमें माइलिन प्रेजेंट नहीं होता है, माइलिन प्रेजेंट नहीं होता है, no myelin present, no myelin present, ठीक है, नो माइलिन प्रेजेंट। और इनमें श्वान सेल्स मगर होते हैं, क्या होते हैं? श्वान सेल्स, ठीक है। आपके लिए एक होमवर्क रख देता हूं मैं। जो ये श्वान सेल्स होते हैं ना अराउंड द एक्सोप्लाज्म, यानी जो ऑन the axoplasm होते हैं श्वान सेल्स, वही सेक्रेट करते हैं माइलिन को, वही सेक्रेट करते हैं माइलिन को। अगर मैंने बोला नॉन माइलिनेटेड न्यूरॉन में श्वान सेल्स होते हैं लेकिन माइलिन नहीं होता है, तो आपको कल बताना है, आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है कि अगर इनके पास श्वान सेल्स होते हैं तो वो सेक्रेट क्यों नहीं करते हैं माइलिन, अगर करते हैं तो इनमें माइलिन क्यों नहीं होता है। वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपने याद रखना है, ठीक है। नॉन माइलिनेटेड में श्वान सेल्स तो होते हैं लेकिन वो सेक्रेट माइलिन नहीं करते हैं, यानी इनमें माइलिन की लेयर नहीं होती है। जो माइलिनेटेड न्यूरॉन्स होते हैं इनमें तो श्वान सेल्स होते हैं और वो सेक्रेट करते हैं माइलिन, इसलिए इनमें माइलिन की लेयर होती है, ठीक है। ये होते हैं माइलिनेटेड एंड नॉन माइलिनेटेड। और भी on the basis of number of, uh, processes, यानी जो न्यूरॉन्स है इनके टाइप्स है, unipolar neurons, unipolar neurons, unipolar neurons और bipolar neurons, bipolar neurons, bipolar neurons और मल्टीपोलर न्यूरॉन्स, मल्टीपोलर न्यूरॉन्स, ठीक है। देखिए ये मैं इसका स्ट्रक्चर बनाता हूं। यूनिपोलर माइलॉन, यूनि मतलब वे एक, पोलर मतलब इनमें तो होता है इस तरह सेल बॉडी और होती है एक एक्सॉन। इनमें क्या होता है? सेल बॉडी और एक एक्सॉन, यानी इनमें एक ही प्रोसेस होती है, यानी इनमें एक एक्सॉन होता है और सेल बॉडी होती है, ठीक है। अब आप कहोगे ये रिसीव कैसे करेगा इंफॉर्मेशन? याद कर लो मैंने आपको बताया अभी थोड़ी देर पहले कि अगर इसके एक्सटेंशंस होंगे वो इसका सरफेस एरिया इंक्रीज करते हैं, उससे क्या होता है, ज़्यादा इंफॉर्मेशन कैरी होती है। लेकिन मैंने आपको क्या बताया कि जो सेल बॉडी का प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये भी डायरेक्टली इंफॉर्मेशन को कैरी या रिसीव कर सकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, यानी सेल बॉडी क्या काम करते हैं, सेल बॉडी के सरफेस पर भी डायरेक्टली क्या होती है, कलेक्ट इंफॉर्मेशन।
Detect information. अगर इसके वो होंगे डेंड्राइट्स तो उससे इसका सरफेस एरिया बढ़ता है, लेकिन सेल बॉडी की प्लाज्मा मेम्ब्रेन खुद भी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकती है, ठीक है। बाईपोलर, बाई मीन्स टू, यानी इनमें एक होती है डेंड्राइट, एक होती है डेंड्राइट और होती है सेल बॉडी और एक होती है एक्सॉन, यानी इनमें होती है एक डेंड्राइट, सेल बॉडी और नीचे क्या होती है एक्सॉन, ठीक है। बाई यानी दो, एक एक्सॉन और एक डेंड्राइट, ठीक है। इनको यूनिपोलर यानी सिर्फ एक एक्सॉन, ठीक है। वो न्यूरॉन्स, वो न्यूरॉन्स मल्टीपोलर मतलब इनके क्या होंगे, इनका एक तो एक्सॉन होगा लेकिन बहुत सारे डेंड्राइट्स होंगे। जो मैंने पीछे एग्जाम्पल दिखाई वो एग्जाम्पल किसकी है, मल्टीपोलर न्यूरॉन की। मल्टीपोलर, मल्टी मीन्स मनी, यानी इनके बहुत सारे डेंड्राइट्स होंगे और एक एक्सॉन होगा, इनको हम कहेंगे मल्टीपोलर न्यूरॉन्स। बाइपोलर न्यूरॉन्स मतलब टू, इनमें एक तो डेंड्राइट होगी और एक होगा एक्सॉन। वो न्यूरॉन्स, वो न्यूरॉन्स जिनको हम यूनिपोलर न्यूरॉन्स उनको हम कहते हैं, यूनि मीन्स वन, यानी इनमें कोई डेंड्राइट नहीं होगा लेकिन एक एक्सॉन होगा, ठीक है। फिर आपको कंफ्यूजन उठा होगा अगर आपने वो बात नहीं सुनी होगी कि जो ये डेंड्राइट्स होते हैं ये कलेक्ट करते हैं इंफॉर्मेशन, इनसे इंफॉर्मेशन ये डिटेक्ट करते हैं इंफॉर्मेशन, और मैंने साथ साथ बताया जो सेल बॉडी की प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो भी डिटेक्ट करती है इंफॉर्मेशन। इसलिए यहाँ पर अगर डेंड्राइट कोई नहीं है लेकिन फिर भी ये इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकता है by the by its own plasma membrane, किसके, सेल बॉडी के, ठीक है। ये बात आपने याद रखनी है, ठीक है। यूनिपोलर, बाइपोलर एंड मल्टीपोलर। आपके लिए होमवर्क मैं रख देता हूं, होमवर्क करके लाना। एक तो ये जो मैंने अभी बताया कि अगर अनमाइलिनेटेड या नॉन माइलिनेटेड न्यूरॉन जो होते हैं, अगर उनमें श्वान सेल्स होते हैं तो वो सिक्रेट क्यों नहीं करते हैं माइलिन, या अगर करते हैं तो इनमें माइलिन की शीथ क्यों नहीं होती है। दूसरा क्वेश्चन आप मुझे बताओगे, what are the examples of unipolar neurons, unipolar neurons, bipolar neurons, एक एक दो दो एग्जाम्पल बताना इंपॉर्टेंट, और मल्टीपोलर न्यूरॉन्स, ठीक है। कल मैं इन सवालों का जवाब आपको दूंगा, लेकिन आपके लिए होमवर्क है। अगर किसी ने किया, किसी को मालूम है तो वो कमेंट सेक्शन में लिखेगा इन दोनों क्वेश्चंस का जवाब, ठीक है। ये आपके लिए होमवर्क रहेगी। जितना मैंने आपको आज पढ़ाया ये वेरी इंपॉर्टेंट है, लेकिन अभी भी न्यूरॉन ख़त्म नहीं हुई, न्यूरॉन में अभी बहुत कुछ पढ़ना है, ठीक है। What are Nissl's granules, इनके फंक्शन क्या है, साइनेप्टिक नॉब्स के फंक्शन क्या है, एक्सॉन जो होती है एक्सॉन में कौन से मतलब कौन से चैनल्स होते हैं, हम अच्छे से न्यूरॉन को पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही करते हैं, कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और न्यूरॉन को कंटिन्यू करते हैं। तब तक के लिए ओके बाय।